नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग सब अच्छे होंगे। स्वागत है आपका अपने प्लेटफॉर्म पर और समय हो चुका है करंट करंट अफेयर अपडेट का। और आज करंट अफेयर अपडेट कुछ यूनिक करंट अफेयर है बिल्कुल, जिसमें आज स्टैटिक को लेकर बहुत ज़्यादा बातें होनी है और करंट अफेयर पर थोड़ा सा कम ध्यान देना आप लोगों को, ठीक है? तो आज का पहला क्वेश्चन है ओपरेश सॉरी ओपरेश कुमार। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है आपकी परीक्षाओं में, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। ओपरेश कुमार सिंह, यानी कि ये एक जज थे, पहले भी ये हाई कोर्ट के जज रह चुके हैं और इनसे जुड़ी कुछ बातें हैं। तो पहले बात कर लेते हैं कि इनसे ये चर्चा में क्यों है। ओपरेश कुमार सिंह जो है वो त्रिपुरा हाई कोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश बने हैं। तो एक पहली क्वेश्चन तो ये बन गया कि त्रिपुरा हाई कोर्ट पूर्वोत्तर भारत का एक हाई कोर्ट है, ठीक है, और वहाँ के क्या बने हैं ये मुख्य न्यायाधीश, ठीक है। स्थान किनका लिया है उन्होंने ये भी देख लेना है। स्थान लिया है जसवंत सिंह का, यानी कि स्थान किसका लिया है, जसवंत सिंह का स्थान लिया है, ठीक। अब यहाँ पर कुछ आर्टिकल हैं जिनको आपको याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल होते हैं ये, जिससे कि स्टैटिक और जीएस में इनका रोल जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। यानी कि सबसे पहला बात करते हैं कि आर्टिकल 214 में क्या है। आर्टिकल 214 में है कि दो या सॉरी दो या दो से अधिक, यानी कि आर्टिकल 214 में एक बात कही थी दो या दो से अधिक राज्यों में एक राज्य मतलब हाई कोर्ट होना चाहिए, या फिर ऐसा कह सकते हैं पहले इस बात इसे जो बात की गई थी ये कहा गया था कि प्रत्येक राज्य का एक हाई कोर्ट होना चाहिए। तो फिर बाद में संविधान जब 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया तो वहाँ पर क्या गया, आर्टिकल 214 में कहा गया कि प्रत्येक राज्य में एक हाई कोर्ट होगा, यानी क्या होगी, एक न्यायपालिका होगी प्रत्येक राज्य में, क्या होगा, एक हाई कोर्ट। और इसमें कर दिया गया प्रत्येक राज्य में एक हाई कोर्ट होगा, ठीक है। जबकि आर्टिकल 215, आर्टिकल 215 में कहा गया अभिलेख न्यायालय, किसके बारे में कही गई बात, अभिलेख न्यायालय, ठीक है। यानी कि आप इस वाले क्वेश्चन को भी एनटीपीसी में आपको देखने को मिला होगा। ये एनटीपीसी में क्वेश्चन पूछा गया था कि अभिलेख न्यायालय का जिक्र जो है वो किस आर्टिकल में दिया गया है। फिर अगर हम बात करें तो आर्टिकल 231, ये बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। देखो इसे याद करना है, दो या दो से अधिक, दो या दो से अधिक राज्यों के लिए एक हाई कोर्ट, दो या दो से अधिक राज्यों के लिए एक हाई कोर्ट। तो ये आपका आ जाएगा दो सौ इकतीस में क्या हो जाएगा, दो या दो से अधिक राज्यों के लिए एक हाई कोर्ट होगा। फिर बात है ये इंपॉर्टेंट, आर्टिकल 217 में क्या है, राष्ट्रपति को एक शक्ति प्रदान है कि वह वह हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति करेगा। किसकी करेगा, हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश की जो है नियुक्ति करेगा। ये क्वेश्चन भी आया था, कुछ बच्चे राज्यपाल लगाए जाते हैं बट वो गलत होता है।
समझ गए? यानी कि जिला सत्र न्यायालय को का जो है वह अधिकार जाता है, परंतु यहाँ पर अधिकार जो जाता है वो किस पर जाता है? ये जाता है जिले हाई कोर्ट का, यानी कि हाई कोर्ट, जिस किसी भी राज्य में जो हाई कोर्ट होगा तो उसमें जो सत्र न्यायालय से अलग ये किसके अधीन होता? हाई कोर्ट होता सुप्रीम कोर्ट के अधीन। जबकि जितने भी आपके अभिलेख न्यायालय होते हैं, ये भी अभिलेख न्यायालय जो होते हैं ये भी आपके सुप्रीम कोर्ट के अधीन ही होते हैं। परंतु एक बात और याद रखना, आपको यहाँ से क्वेश्चन पूछेगा आपको अधीनस्थ न्यायालय क्या होते हैं? तो अधीनस्थ न्यायालय जो होते हैं वह होते हैं जब किसी न्यायालय के कोई अधीन आकर काम करता है तो, जैसा आपके सत्र न्यायालय हो गए, ठीक है, जिला न्यायालय हो गए, ये किसके अधीन आते हैं? ये हाई कोर्ट के अधीन आते हैं, ठीक है। अब देश में कुल कितने, देश में कुल 25 हाई कोर्ट हैं। देश में जो है कितने हाई कोर्ट हैं? 25 हाई कोर्ट हैं। और 25वां हाई कोर्ट जो बनाया गया है वह अमरावती को बनाया गया, यानी कि इससे पहले कितने देखने मिल रहे थे? इससे पहले थे शुरू में 21, उसके बाद में 3 हाई कोर्ट बढ़े, 24 हो गए, और अभी हाल ही में 2019 से जो बनाया गया है वो बनाया गया है अमरावती को, ठीक है। 2019 में बनाया गया, किसको बनाया गया? अमरावती को। और अब ये कितने नंबर पर हो चुका है? 25वां हाई कोर्ट हो चुका है, ठीक है। ये याद रख लेना, बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ से, ठीक है भाई। अब यहाँ पर अगर हम बात करते हैं थोड़ी सी इंपॉर्टेंट, तो यह है सबसे बड़ा, अगर हम बात करें सबसे बड़ा जो हाई कोर्ट है वह कौन सा है? वो इलाहाबाद का हाई कोर्ट। सबसे बड़ा जो है वो कहाँ का है? इलाहाबाद का हाई कोर्ट है सबसे बड़ा, ठीक है। और सबसे छोटा हाई कोर्ट की बात करें तो क्योंकि बड़े और छोटे में भी आया था क्वेश्चन, तो गंगटोक, यानी कि सिक्किम का एक जगह है गंगटोक, और वह है सबसे छोटा हाई कोर्ट है। फिर ये क्वेश्चन ये भी इंपॉर्टेंट है, देश का सबसे पहला हाई कोर्ट जो है वो कहाँ, कहाँ पर है? वो बना था कोलकाता बना था, यानी कि देश का सबसे पहला हाई कोर्ट जो बना कहाँ बना? कोलकाता में। तीन क्वेश्चन याद रख लेना। और वैसे अगर हाई कोर्ट पढ़ोगे तो बहुत बड़ी कहानी है हाई कोर्ट की, परंतु आपको केवल आज के करंट अफेयर के साथ इतना स्टैटिक तैयार करना है। सबसे बड़ा high court Allahabad high court, सबसे छोटा हाई कोर्ट जो है आपका सिक्किम यानी गंगटोक, ठीक है। और अगर बात करें देश का सबसे पहला हाई कोर्ट जो है वो कोलकाता हाई कोर्ट है, ठीक है, कोलकाता हाई कोर्ट है, जहाँ पर वारेन हेस्टिंग्स ने अपना काम शुरू किया था सबसे पहले, ठीक है। तो आपको ये बात समझ में आ गई होगी, ठीक है भाई। हाई कोर्ट की पूरी बात जो है आपको समझ में आ गई होगी। अब जो क्वेश्चन है दूसरा, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, यानी कि आने वाले टाइम में बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा। देखिए क्या है, चीन में H three N eight, H three N eight bird flu से दुनिया की पहली मौत हो गई है। यानी कि पहली मौत जो हुई है वो कहाँ पर हुई है? ये दुनिया की पहली मौत जो हुई है चीन में हुई है। देख लो, कोरोना भी यहाँ से शुरू हुआ था और अब ये भी यहाँ से शुरू हो रहा, एच थ्री एन एट, ठीक है भाई। तो देख लेना, थोड़ा सा बच कर रहो इससे। फिर यह है कि चीन के दक्षिण प्रांत, यानी कि कहाँ की बात है, चीन का दक्षिण प्रांत गुआंगडोंग, ठीक है। गुआंगडोंग में एक महिला थी, उनकी यहाँ मौत हुई है, छियालीस वर्ष की उम्र है इनकी, जिसकी मौत हुई है। अगर हम बात करते हैं एच थ्री एन एट ये इन्फ्लुएंजा ए जो होता है ना, इन्फ्लुएंजा ए वायरस, उसका एक सब टाइप है, यानी कि उसी का तरह टाइप है, समझ गए नहीं? यानी क्या है ये H three N eight influenza A virus का एक सब टाइप है। लक्षण की बात करें तो बुखार, खांसी, गले में खराश, ठीक है, हल्की फुल्की खांसी को समझ में बैठना, परंतु बुखार अगर खांसी के साथ बुखार हो रहा है तो कुछ गड़बड़ है, एक बार चेकअप कराना चाहिए, ठीक है। तो ये तो हो गया हमारा दूसरा क्वेश्चन यहाँ से इंपॉर्टेंट, ठीक है। अब है हमारा तीसरा क्वेश्चन, देखिए तीसरा क्वेश्चन है यूपी में सुहेलवा अभ्यारण्य में बाघों का पहला फोटोग्राफिक प्रमाणन दर्ज हुआ है। यानी कि यूपी में सुहेलवा अभ्यारण्य में बाघों का पहला फोटोग्राफिक प्रमाणन दर्ज हुआ है। इसकी स्थापना की गई थी 1988 को। यह है कहाँ पर? श्रावस्ती, गोंडा, बलरामपुर, ठीक है जी, श्रावस्ती, गोंडा, बलरामपुर, इन जगह पर है। अगर यहाँ बात करते हैं जंतुओं की तो कौन कौन है? तेंदुआ, भालू, भेड़िया, लोमड़ी, ये देखने को मिलते हैं। वनस्पति की बात करें, साल, खैर, सागौन, और ये भांबर व तराई क्षेत्र का इलाका है जहाँ पर ये चीज़ें पाई जाती हैं, ठीक है जी। इसको भी नोट कर लो अच्छे से। और बताते हैं, एक आपने नाम सुना होगा चंद्रप्रभा, चंद्रप्रभा अभ्यारण्य भी चर्चा में है बहुत ज़्यादा, उसको भी नोट कर लेना कहाँ पर है, यूपी में। फिर एक आपने नाम सुना होगा दुधवा, दुधवा नेशनल पार्क जो है ये भी कहाँ पर है आपका? लखीमपुर खीरी में। तो इन दोनों को भी आप यहाँ पर नोट कर लेना। तो तीन क्वेश्चन हो चुके हैं आज के करंट अफेयर के। चौथा क्वेश्चन देखेंगे आप, चौथा क्वेश्चन क्या है? कुछ खास क्वेश्चन के साथ साथ स्टैटिक भी बनेगा और करंट अफेयर का केवल एक माध्यम होता है, एक आधार होता है। आपको जीके और आपका जीएस इससे भी टच कराया जाता है करंट करंट अफेयर। जबकि करंट अफेयर जो होता है वो कितना होता, केवल एक बात होती है करंट अफेयर में और एक ही बात का पहलू होता है और उसी के साथ जो होता है थ्योरी को ऐड किया जाता है, ठीक है। क्योंकि डेली करंट अफेयर हो रहा है तो डेली करंट करंट अफेयर में आपकी इतनी घटनाएँ कहाँ से होंगी? होती हैं घटनाएँ, परंतु वो सभी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू की दृष्टि से जो होता है ना वो सब अच्छा नहीं होता, ठीक है। कुछ ऐसे क्वेश्चन होते हैं चुनिंदा जो अच्छे होते हैं। जैसा अगर हम बात करें यहाँ पर, चौथा क्वेश्चन है भारत का पहला थ्री डी, ठीक है, थ्री डी मुद्रित, मुद्रित डाकघर, डाकघर कहाँ पर स्थापित किया गया है? बेंगलुरु में। तो ये क्वेश्चन बन सकता है क्योंकि पहला जब भी होता है कभी कुछ गांव, मतलब किसी भी देश में, किसी राज्य में, किसी शहर में, किसी कस्बे में, तो वो क्वेश्चन बन जाता है इंपॉर्टेंट। तो कहाँ पर है ये? बेंगलुरु। कहाँ पर भाई? बेंगलुरु में किया गया है। और कब किया गया था? दिसंबर को 2020 को जो है इसको मंजूरी दी गई थी। किस कंपनी के द्वारा, यानी कि काम करना किया था शुरू? एल और आपका एन टी, ये कंपनी आती है एल एंड टी कंपनी। ये भी क्वेश्चन अधिकांश कंपनियों का नाम पूछे जाते हैं। यहाँ का, यहाँ टी सी एस भी पूछा जा सकता है, यहाँ बहुत सारी कंपनी दे सकते हैं। तो यहाँ पर एल एंड टी कंपनी का नाम याद रखना है, ठीक है। इसने दिया था। इससे मंजूरी जो मिली है वो किससे मिली है? I I T Madras. I I T Madras ने जो है इसको मंजूरी दी थी इस डाकघर को बनाने में। अगर हम बात करें कि और बिल्डिंगें जो बनती हैं पारंपरिक रूप से जो डाकघरों की बिल्डिंग बनती है, लगभग उससे 40% कम इसकी लागत होती है। 40% कम लागत होती है, कम जगह घेरता है और कम समय में तैयार हो जाता है, ठीक है। इस वजह से थोड़ा चर्चा में है। थ्री डी का आप मतलब समझते हो, ठीक है भाई। अगर हम बात करते हैं यहाँ पर कि <coughs> भारत में पहली बार, अगर हम यहाँ तो कुछ स्टैटिक उठाएं तो क्या है, भारत में पहली बार, पहली बार अगर डाक की बात करें तो सोलह सौ अड़सठ में, सोलह सौ सॉरी अट्ठासी में, सोलह सौ अट्ठासी में डाक घर की स्थापना की गई थी, यानी किसकी? डाक घर की स्थापना। ये पहला क्वेश्चन बन जाता है यहाँ से सोलह सौ अट्ठासी की। जबकि लॉर्ड क्लाइव ने, यानी किसने, दूसरा क्वेश्चन देखिए, लॉर्ड क्लाइव, लॉर्ड क्लाइव ने सत्रह सौ छियासठ में, सत्रह सौ छियासठ ईस्वी में डाक प्रणाली की शुरुआत की थी। किसकी की थी? डाक प्रणाली की, या डाक व्यवस्था कह सकते हो, डाक प्रणाली कह सकते हो। इतना क्वेश्चन बन गया यहाँ से, यानी कि पहला डाक थ्री डी के माध्यम से हमने पुराने क्वेश्चन भी देख लिए हैं। अब यहाँ बात करते हैं सत्रह सौ चौहत्तर में, यानी कब? सत्रह सौ चौहत्तर में कौन आ गए थे? Warren Hastings, Warren Hastings, Warren Hastings आ गए थे। और उन्होंने जो करा था, उन्होंने कलकत्ता में जनरल पोस्ट ऑफिस की स्थापना की थी। किसकी करी थी? कलकत्ता में, कोलकाता में जनरल, जनरल पोस्ट ऑफिस जो आज के टाइम में चल रहे हैं, जनरल पोस्ट ऑफिस की स्थापना की थी, ठीक है। उसके बाद मद्रास में हुई थी, उसके बाद फिर आपकी मुंबई में हुई थी, ठीक है। फिलहाल में पहले जो हुई थी वो कोलकाता में हुई थी। इतनी थोड़ी आपको याद रखनी है, ठीक है।
अब डाक जो पिन होता है, डाक पिन जो होता है उसमें कितने अंक होते हैं, ये भी क्वेश्चन कई बार बन जाता है। तो अंक की बात करते हैं, जैसे कि मुरादाबाद की अगर हम बात करें तो मुरादाबाद में कितना चौबीस पैंतालीस जीरो एक है। तो कितने अंक होते हैं आपके? ये आपके अंक होते हैं जैसे चौबीस पैंतालीस जीरो एक। तो आपके अंक जो होते हैं वो कितने होते हैं? छः। इनको याद रखना, ठीक है। आप सभी जहाँ जहाँ से बिलोंग करते हो सब अपने देखना कितने अंक होंगे वहाँ पर, छः अंक दिए होते हैं, ठीक है भाई। अब ये तो हो गए यहाँ से, ठीक है। पैन कार्ड में जो होते हैं वो कितने अंक होते हैं? वो दस अंक होते हैं। पैन कार्ड में कितने होते हैं? दस अंक होते हैं, ठीक है। अगर हम बात करते हैं जीएसटी, जो जीएसटी नंबर होता है उसमें कितने अंक होते हैं? पंद्रह अंक होते हैं। ये भी चीज़ें बात ही रखे करो। यानी पोस्ट ऑफिस में कितने अंक होते हैं, पोस्ट ऑफिस कार्ड में कितने अंक होते हैं, वो तो होते हैं आपके पोस्ट ऑफिस कार्ड में जो होता है पोस्ट ऑफिस का कार्ड मिलता है उसमें सोलह अंक होते हैं पोस्ट ऑफिस कार्ड में, ठीक है। पोस्ट ऑफिस कार्ड में सोलह अंक होते हैं। पोस्ट पिन जो होता है वो छः अंक का होता है। जीएसटी जो होती है पंद्रह अंक की होती है। पैन कार्ड जो होता है आपका वो दस अंक का होता है। पैन कार्ड जीएसटी में जो पंद्रह अंक होते हैं उनमें से दस अंक जो होते हैं वो आपके जो होते हैं वो पैन कार्ड के ही होते हैं, ठीक है भाई। तो इन बातों को याद रखा करो क्योंकि ये एग्जाम में मिल जाते हैं कई बार, ठीक है भाई। इतना क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है। अगर हम बात करें एक और क्वेश्चन की, यहाँ से जोड़ देते हैं, भारत की डाक प्रणाली, यानी कि भारत की डाक प्रणाली प्रणाली विश्व की सबसे बड़ी डाक प्रणाली है, विश्व की सबसे बड़ी सबसे बड़ी डाक प्रणाली, ठीक है भाई। तो देखो कितने क्वेश्चन हो गए यहाँ से इंपॉर्टेंट। पहला डाक जो खुला है, पहला थ्री डाक जो खुला है वो कहाँ पे गिरा खुला है? बेंगलोर में खुला है। दिसंबर 2020 में T L sorry L N T company ने इसका काम शुरू किया था। आई I T Madras से मंजूरी मिली। भारत में पहली बार डाक घर की जो स्थापना की गई थी सोलह सौ अठासी में की गई थी ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा, ठीक है। अगर हम बात करें लॉर्ड क्लाइव, सत्रह सौ छियासठ में डाक प्रणाली की शुरुआत की गई थी। सत्रह सौ चौहत्तर में वारेन हेस्टिंग्स ने कोलकाता में शुरू की थी, ठीक है, जनरल पोस्ट ऑफिस की। और अंक जो होते हैं वो कितने होते हैं? छः अंक होते हैं। अगर हम जीएसटी अंक देखें यहाँ पर, जीएसटी अंक जो होते हैं वो पंद्रह अंक होते हैं। कितने होते हैं? पंद्रह अंक। पैन कार्ड अगर देखें, पैन कार्ड अगर हम देखें तो पैन कार्ड में कितने अंक होते हैं? वो दस अंक होते हैं। कितने अंक होते हैं भाई? दस अंक। इतनी बात आपको यहाँ से पता कर लेनी है, बिल्कुल इंपॉर्टेंट, ठीक है। यही बहुत इंपॉर्टेंट है डाटा आपके लिए, क्लियर। इसको या तो स्क्रीनशॉट ले लो आप, या फिर आप इस लो इसको नोट करते रहो हैंड टू हैंड, क्योंकि ऐसा होता है कई बार परीक्षाओं में जो पूछा जाता है वो ये भी पूछ लिया जाता है कि भारत मतलब विश्व की सबसे बड़ी डाक प्रणाली कहाँ की है। तो विश्व की सबसे बड़ी डाक प्रणाली जो है वो कहाँ की है? वो भारत की सबसे बड़ी जो है डाक प्रणाली है, क्योंकि भारत में सबसे ज़्यादा जो है डाकघर जो है वो कहाँ पर है? भारत में है, ठीक है। ये भी आपको पता होना चाहिए कि भारत में सबसे ज़्यादा डाकघर हैं, ठीक है। तो यहाँ से आपका जो क्वेश्चन बन गए हैं वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो चुके हैं बहुत, ठीक है भाई। चलिए आगे अगर हम बात करते हैं तो अभी एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन कर आया है सामने कि जलियांवाला बाग, आपने नाम सुना होगा, बहुत इंपॉर्टेंट है जलियांवाला बाग।
जलियांवाला बाग, ठीक है, कि 104वीं बरसी हुई है। कौन सी? 104वीं बरसी। ठीक है भाई, बहुत दुख की बात है। क्यों दुख की बात है कि ये घटना घटी थी, अगर हम बात करते हैं तेरह अप्रैल को, तेरह अप्रैल को 1919 को घटना घटी थी। ठीक है, क्या था ये ऐसा? देखिए, देश में रोलेट एक्ट आ गया था। रोलेट एक्ट, जिसे हम क्या कहते हैं, काला कानून। काला कानून हम कहते हैं। थोड़ी सी इस बात को सुन लेना, क्या था ये काला कानून आ गया था। ये क्या था कि बिना वकील, बिना दलील और शक के दायरे पर जो था किसी भी व्यक्ति को जो है मजिस्ट्रेट कैद में या नज़रबंद रख सकता था, गिरफ्तार कर सकता था। इस चीज़ का भारत के लोग कर रहे थे विरोध। भारत के लोग क्या कर रहे थे, इस चीज़ का विरोध कर रहे थे। उसी विरोधी आंदोलन में, उसी विरोधी आंदोलन में गांधी जी का सहयोग देने के लिए पंजाब से सत्यपाल मलिक, कौन? सत्यपाल मलिक, ठीक है भाई, जाट थे। दूसरे नंबर पर हम बात करें सैफु, सैफुद्दीन किचलू, सैफुद्दीन किचलू, किचलू, इन दो व्यक्तियों को जो है, इन दो व्यक्तियों को बंद कर दिया गया, यानी कि क्या कर लिया, पकड़ लिया गया इसी रोलेट एक्ट के अंतर्गत। अब हुआ क्या कि इसके विरोध में लोगों ने सोचा, बैसाखी का दिन था, उन्होंने सोचा कि चलिए एक एकजुट होकर हम इनके ऊपर बात करते हैं। ये हुआ क्या कि जलियांवाला बाग जो है वो एक जगह थी और वहाँ पर लगभग जो थे वो पच्चीस हज़ार आदमी जो थे इकट्ठा थे। कितने आदमी इकट्ठा थे? पच्चीस हज़ार आदमी इकट्ठा थे। इस बात का जो पता चला वो जनरल डायर को पता चला कि कहीं ऐसा हो रहा है कि जब आपका जलियांवाला बाग में जो एक मीटिंग हो रही है और कोई बड़ी घटना या कोई बड़े आंदोलन की कोई प्लानिंग चल रही है, और इस चीज़ का फ़ायदा उठाकर उसको कुछ सैन्य शक्ति दी गई थी और उसने जो है जनरल डायर ने उस निहत्थे यानी कि उस निहत्थी सभा पर जो है गोली चलाने का आदेश दिया। और लगभग अगर हम बात करें यहाँ पर तो 1650 गोलियाँ चली थी यहाँ पर। कितनी? 1650 गोलियाँ चली थी। आंकड़े अभी किसी को नहीं पता कि कितने, क्योंकि हंटर आयोग आया था इसके बाद में उसने भी जो है कोई पूरे आंकड़े दिए नहीं थे, ठीक है। मगर बताया जाता है कि अप्रोक्सली 500 से 1000 जो है मौत यहाँ पर हुई थी। 500 से 1000 जो है मौत यहाँ पर हुई थी, इतना बताया जाता है, ठीक है। उसी की जयंती मना रहे हैं हम लोग, बरसी मना रहे हैं, सॉरी बरसी मना रहे हैं, जयंती कह रहा हूँ, सॉरी बरसी मना रहे हैं एक सौ चारवीं, ठीक है। हम अब हम यहाँ बात करते हैं कि किसने गोली चलवाई थी, जनरल डायर ने, ठीक है। अब यहाँ पर एक बात आती है कि इसके लिए स्मारक जब बनाया गया, कब बनाया गया, तो जलिया वाला बाग बाग स्मारक। अगर हम बात करें जलियांवाला बाग स्मारक की तो उन्नीस सौ इक्यावन में जो है यहाँ पर क्या बना, स्मारक बना था। क्या बना था? उन्नीस सौ इक्यावन में एक स्मारक बना था। भाई इतना आप याद रख लेना, आपके एग्जाम में केवल इतना आ सकता है। पुराना आधुनिक इतिहास की अगर बात करें तो आधुनिक इतिहास में जलियांवाला बाग आप पढ़ सकते हो, Playlist आपकी बनी हुई है, ठीक है। Playlist में जाइए, वहाँ जलियांवाला बाग के नाम से जो है आपका एक वीडियो पड़ी है, वहाँ से पूरी जानकारी इसकी उठा लीजिए। क्योंकि आप केवल इतना कोशिश कोशिश करिए जिससे कि आपका जो है करंट अफेयर मतलब बच जाए, जिससे कि आपका करंट अफेयर दिमाग में फिट हो जाए, याद हो जाए। क्योंकि करंट अफेयर का मतलब स्टैटिक से ज़्यादा जोड़ना भी नहीं होता, ठीक है। थोड़ी बहुत जानकारी देनी होती है, क्योंकि ज़्यादा सुबह सुबह अगर आप स्टैटिक को दिमाग में ज़्यादा रखोगे तो करंट अफेयर को भूल जाओगे, फिर स्टैटिक की कहानी दिमाग में रहती रहेगी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट में है पीएम मोदी। मोदी जी चर्चा में है, ठीक है भाई। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, ठीक है जी, ने कहाँ पर, राजस्थान की, राजस्थान की पहली वंदे भारत, वंदे भारत ट्रेन, वंदे भारत ट्रेन को हरी झंडी दिखाई, हरी झंडी दिखाई। अब देखिए ये तो है राजस्थान की पहली, अभी मध्य प्रदेश में इन्होंने हरी झंडी दिखाई थी, ठीक है। अब जो दिखा दी कहाँ पर दिखा दी, राजस्थान में। ये बताया जा रहा है कि देश की ये पंद्रहवीं है, देश की कौन सी है, पंद्रहवीं वंदे भारत, वंदे भारत कौन सी है, वंदे भारत, ठीक है भाई। ये पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए है, किसको, पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए, बढ़ावा देने के लिए बात की गई है, पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए। और ये कहाँ से कहाँ तक चलेगी, दिल्ली से अजमेर के बीच चलेगी। कहाँ से कहाँ तक चलेगी, दिल्ली कैंट से, दिल्ली कैंट से लेकर अजमेर तक, अजमेर तक ये चलने वाली है। इतना भी थोड़ा सा याद रख लेना, क्योंकि कई बार क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, इनके क्वेश्चन कई बार पूछे जाते हैं कि कहाँ तक कहाँ तक चलेगी। तो राजस्थान की पहली है, भारत की पंद्रहवीं है, ठीक है। पर्यटन को बढ़ावा देना है, दिल्ली कैंट से अजमेर के बीच में चलेगी। हरी झंडी किसने दिखाई है, मोदी जी ने दिखाई है, ठीक है। इससे ज़्यादा आपको ज़्यादा याद रखने की जरूरत नहीं कि पूरी अगर वंदे भारत देखनी है तो आप जाइए वंदे भारत ट्रेन के नाम से दस की दस यानी बारह वंदे भारत ट्रेन जो है और तेरहवीं वंदे भारत शुरू की है, सारी वंदे भारत ट्रेन जो है आपको हमारी उस वीडियो में पता चल जाएगी कितने वंदे भारत ट्रेन चलाई हैं और कब कब कहाँ कहाँ चलाई गई हैं, ठीक है भाई। इतना क्वेश्चन आपको यहाँ से हो जाएगा। अब देखिए भारत जो है सबसे अधिक, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, भारत सबसे अधिक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, यानी कि नेक्स्ट क्वेश्चन जो बनेगा वो क्या है, भारत सबसे अधिक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस निवेश वाला देश बन गया है। यानी क्या है, थोड़ी निवेश वाले देशों में कौन से स्थान है, पाँचवें पे। तो थोड़ा सा ये याद रखिए, यानी कि भारत एआई, एआई का मतलब होता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ठीक है। एआई निवेश में, निवेश में सबसे अधिक देशों में, देशों में कौन से स्थान पर है? पांचवें स्थान पर है, पांचवें स्थान पर हो गया। कौन से स्थान पर? पांचवें स्थान पर बेटा, इसको याद रखना थोड़ा सा। अब अगर बात करें पांचवें स्थान से, तो ये रिपोर्ट किसने प्रस्तुत की है? तो स्टेफोर्ड विश्वविद्यालय ने की है। किसने? स्टेफोर्ड विश्वविद्यालय ने, विश्वविद्यालय ने ये रिपोर्ट प्रस्तुत की है। ये होगी थोड़ी सी बात। दूसरी अगर हम बात करें तो आर्टिफिशियल, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्या होती है? ये होती है कृत्रिम, कृत्रिम बुद्धिमत्ता। क्या होती है? कृत्रिम बुद्धिमत्ता, ठीक है। आज, आजकल जो देखा जा रहा है वो रोबोटिंग सिस्टम देखा जा रहा है, रोबोटिंग सिस्टम, ठीक है जी। तो ये इसी में है, रोबोटिंग सिस्टम इसी में आपका, ठीक है। अगर हम बात करें यहाँ पर पहले नंबर पर कौन है, अगर पहले नंबर पर बात करें तो यूएसए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस निवेश में। दूसरे नंबर पर अगर हम बात करें तो चीन, ठीक है। तीसरे नंबर पर अगर हम बात करें तीसरे पर तो वो है आपका <clears throat> यूके, और चौथे नंबर पर बात करें तो इजराइल, इजराइल। और पांचवें नंबर पर बात करें तो कौन है पांचवें पर? भारत। अब बताइए आप, बताइए हो गया क्लियर? इतना क्लियर हो गया नहीं हो गया यहाँ से? मतलब क्या है कि भारत जो है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस निवेश में सबसे अधिक देशों में जो है पांचवें स्थान पर आ गया है। और ये रिपोर्ट को किसने प्रस्तुत की है? ये रिपोर्ट की है स्टेफोर्ड विश्वविद्यालय रिपोर्ट पर प्रस्तुत की है। कृत्रिम बुद्धिमत्ता रोबोटिंग सिस्टम होता है एक तरीके का, ठीक है। और इसमें जो है पांच देश टॉप पर हैं और सबसे नंबर एक पर निवेश किसने करा है? यूएसए ने किया है, दूसरे पर यू, दूसरे पर क्या है चीन ने, तीसरे पर यूके ने, और चौथे में इजराइल ने, और पांचवें पर जो है भारत ने। ये आपका हो चुका है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन जो है फ्रीडम हाउस इंडेक्स। अब जो क्वेश्चन है वो नेक्स्ट वो क्या है? फ्रीडम हाउस इंडेक्स। ये भी एक सूची होती है, इस सूची से भी कई बार क्वेश्चन मिलता है। जैसे कि आर ओ ए आर ओ का एग्जाम हुआ था, उसमें यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया था, यानी कि किसमें? फ्रीडम हाउस इंडेक्स में क्वेश्चन पूछा जा सकता है यहाँ से। तो क्या है भैया, एक इंडेक्स और देख लेना, फ्रीडम हाउस इंडेक्स, इंडेक्स ये जारी हुआ है। अब ये क्या होता है, ये क्या होता है, इसमें यह होता है कि किन व्यक्तियों को फ्रीडम कम मिला हुआ है, यानी किन व्यक्तियों को स्वतंत्रता कम है, यानी कि अस्वतंत्र देश इसमें आते हैं। कौन आते हैं? अस्वतंत्र, अस्वतंत्र देश, या किसकी होती है? अस्वतंत्र देशों की होती है ये लिस्ट, ठीक है। अगर हम बात करते हैं इसकी, यानी कि सबसे मुक्त, कम मुक्त देश जो है वो कौन बना है, यानी कि सबसे कम, सबसे कम मुक्त देश। अगर हम बात करते हैं यहाँ पर तो तिब्बत बना है। क्या बना है? तिब्बत इसके अनुसार, ठीक है भाई, यानी कि तिब्बत के लोगों को और तिब्बत देश में निवास करने वाले लोगों को सबसे कम फ्रीडम है। तो फिर थोड़ा ज्ञान ध्यान देकर देखो कि भारत में आप रह रहे हो, बहुत अच्छी बात है, भारत में बहुत स्वतंत्रता है आपको, ठीक है। आप अपनी मर्जी से खा सकते हो, अपनी मर्जी से रह सकते हो, अपनी मर्जी से पहन सकते हो कपड़े, अपनी मर्जी से आ जा सकते हो, अधिवास कर सकते हो, व्यापार कर सकते हो, सभा बना सकते हो, ठीक है। अभी तो नहीं बना पाओगे क्योंकि चुनावी मामला चल रहा है, परंतु कुछ अधिकारों को बाउंड भी कर दिए जाते हैं जैसे जैसे चुनाव आते हैं। परंतु यहाँ पर एक बात थोड़ी याद रखना है कि फिर भी हमारे यहाँ मूल अधिकारों का जिक्र दिया गया है। मूल अधिकारों से अगर मूल अधिकारों का आपका हनन होता है तो आप आर्टिकल बत्तीस का सहारा ले सकते हो, आर्टिकल बत्तीस का सहारा ले, ले सकते हो, दो सौ छब्बीस का सहारा ले सकते हो, वरना तो आप आरटीआई अपनी शिकायतों के लिए आरटीआई दर्ज कर सकते हो, राइट टू इन्फॉर्मेशन कह सकते हो। नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन बना दिया गया है आपके अधिकारों से लड़ने के लिए कि कहीं पर किसी के अधिकारों का हनन हो रहा है, किसी के अधिकारों को बाउंड किया जा रहा है। तो उन्नीस सौ तिरानवे में N H N H R C की स्थापना की गई थी, दो हज़ार पाँच में आर टी आई की स्थापना की गई, सूचना के अधिकार की स्थापना की गई थी, ठीक है। तो ये बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हमारे अधिकारों को बचाती हैं, हमारी शिकायतों का निवारण करती हैं, ठीक है। भारत में आप रह रहे हो, ये आपकी किस्मत है कि आप बहुत किस्मत के बुलंद हो, ठीक है। तो यहाँ से एक बात है, फ्रीडम हाउस इंडेक्स स्वतंत्र देशों की सूची जारी करता है। सबसे नंबर एक में अगर हम यहाँ बात करें तो देखिए तिब्बत, हम इस पर ही बात करने वाले हैं थोड़ा थोड़ा। तिब्बत नंबर दो पर अगर हम यहाँ बात करें, तिब्बत जो है तुम समझिए ये चीनी, अभी आप उन्नीस सौ बासठ, उन्नीस सौ बासठ का अगर युद्ध के बारे में जानकारी देखोगे, ठीक है, तो वहाँ पर आप देखिए कि उन लोगों ने किस तरीके से, चीनी लोगों ने किस तरीके धोखे से नेफा वाला क्षेत्र जो है हड़पा था, ठीक है। उसके बाद लद्दाख पर फायरिंग कर दी थी, ठीक है, और रुड़की के सबसे ज़्यादा जवान जो है वहाँ शहीद हुए थे, समझ गए नहीं, सॉरी रुड़की कह रहा हूँ, रेवाड़ी के, क्योंकि रेवाड़ी को सैनिक, सैनिक गांव घोषित किया गया था। वहाँ एक गांव है वहाँ पर सैनिक गांव, उसको सैनिक गांव घोषित किया गया। रेवा, और रेवाड़ी का सबसे ज़्यादा वहाँ पर व्यक्ति है, वो एक ऐसा जगह है जहाँ हर घर से एक या दो जो है सैनिक मिलते हैं, ठीक है। बहुत सारे घर ऐसे थे, ठीक है, जैसे उसमें एक व्यक्ति था गोपाल, ठीक है, उसकी जिस दिन शादी हुई थी उसी दिन जंग चले में चला गया और उसी दिन उसकी जो है डेथ हो गई थी, ठीक है भाई। अरे बात समझ, एक है कृष्ण, कृष्ण की इतनी सगाई होती है, वो युद्ध में चला जाता है लद्दाख वाले में। तो यहाँ पर बहुत ऐसे सैनिक थे जिनके मतलब अंतिम पड़ाव वो वही लड़ाई थी जिसने उन्होंने अपने परिवारों को खोया है, ठीक है, अपने बच्चों को खोया है, ठीक है भाई। तो ये तिब्बत की बात कर रहे हैं। तिब्बती लोग जो थे, कुछ उनमें एक व्यक्ति थे तिब्बती, जो क्षेत्रीय लोग थे वो कुछ मिल गए थे चीनियों से, जिसके चलते जो है हमें उसमें हार का सामना करना पड़ा था, ठीक है। अब एक बात करते हैं दक्षिणी सूडान, क्या है आपका दक्षिणी सूडान।
ठीक है, दक्षिण सूडान इसके दूसरे नंबर पर आता है। आप ये देखिए कि दक्षिण सूडान की भी बहुत तगड़ी मतलब इतिहास है कि दक्षिण सूडान के जो वहाँ के लोग हैं, यानी कि वहाँ के जो लोग हैं वो प्रशासन का बिल्कुल कोई भी विश्वास नहीं मानते, यानी विश्वास नहीं करते प्रशासन का, और जितने भी अधिकार होते हैं उनका उल्लंघन करते रहते हैं। फिर एक आपने सीरिया देखा होगा, तानाशाही सिस्टम है सीरिया में। क्या है? सीरिया में तानाशाही सिस्टम है, ठीक है। एक बागी टू मूवी आई थी शायद, उसमें सीरिया के बारे में जिक्र है, आप उसको देख लीजिए। इनको जो कहा जाता है, इन तीनों को, इन तीनों को जो कहा जाता है सबसे अस्वतंत्र देश माना जाता है, यानी कि सबसे अस्वतंत्र, अस्वतंत्र देश माना जाता है। तो क्वेश्चन आ सकता है कि निम्न में से कौन से देश को अस्वतंत्र देश माना जाता है। तो ये वही देश हैं तीन जिनमें सबसे कम, जिन्हें सबसे अस्वतंत्र देश, यानी कि यहाँ पर लोगों को स्वतंत्रता नहीं है जीवन जीने की ज़्यादा। दक्षिण सूडान देख लीजिए, तिब्बत देख लीजिए, सीरिया देख लीजिए, ठीक है। यहाँ जो चलती है, यहाँ चलती है तानाशाही एक तरीके की, यहाँ पर चलती है केवल प्रशासन की बात, ठीक है। यहाँ पर चलती है गुटबंदी, यहाँ के जो लोग हैं, यहाँ का जो आपके एक तरीके से मान के चलिए नक्सलाइट एरिया है, वहाँ पर जो चलती है गुटबंदी चलती है। इतनी बात आप यहाँ से रख, ध्यान में रखना, ठीक है भाई। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्या है। शायद आपको बढ़िया समझ में आ रहे होंगे सारे पॉइंट, क्योंकि हमने बिल्कुल वही पॉइंट किए हैं जो एग्जाम में मिलते हैं। बताने को तो पचास पॉइंट बता सकता हूँ, करंट के तीस पैंतीस करंट पॉइंट लिखवा सकता हूँ, परंतु कम लिखकर ज़्यादा जानकारी लेना बहुत अच्छा है। देखिए अब बात करते हैं, अभी हाल ही में जो है हिमाचल प्रदेश ने, हिमाचल प्रदेश ने क्या करा है, संजीवनी परियोजना शुरू की है। क्या? संजीवनी, संजीवनी परियोजना, परियोजना शुरू की है। तो एग्जाम में एकदम ये आता है, जैसे पिछला वीडियो का पेपर उठा के देखो आप, तो वीडियो के पेपर में कई सारी परियोजना पूछी थी उन्होंने, किस किस राज्य में करंट अफेयर में पूछा था। तो आपके संजीवनी परियोजना किसने शुरू की है? हिमाचल प्रदेश ने। अब क्यों की है इसके बारे में आपको मैं बताता हूँ क्या। देखिए हिमाचल प्रदेश जो है ना, हिमाचल प्रदेश की जो अर्थव्यवस्था है, अर्थव्यवस्था अगर हम बात करें हिमाचल प्रदेश की जो अर्थव्यवस्था है वो कृषि और पशुपालन पर डिपेंड है। पहले नंबर पर क्या है? कृषि व पशुपालन, ठीक है भाई, पशुपालन। और तीसरे नंबर पर जो है वो पर्यटन। किस पर? पर्यटन पर। तो ये तीन चीज़ें ऐसी हैं जिन पर टिकी हुई है अर्थव्यवस्था यहाँ की, हिमाचल प्रदेश की। हिमाचल प्रदेश जो है गरीब क्षेत्र है, ठीक है। तो सरकार ने सोचा कि छोटे डेयरी किसानों को, यानी क्या, छोटे डेयरी किसानों को, डेयरी किसानों को, पशुपालक, पशुपालकों को, किसान हो गए और पशुपालकों, पशुपालकों की जीविका के लिए, किसके लिए? जीविका के लिए संजीवनी परियोजना बनाई। किसके, कैसे बनाई? संजीवनी, ठीक है भाई, संजीवनी, संजीवनी जो है ये परियोजना शुरू कर दी इन्होंने। किसके लिए है? छोटे डेयरी किसानों के लिए और पशुपालकों के लिए। ठीक है, अगर हम यहाँ बात करते हैं डेयरी अनुसंधान की, किसकी? डेयरी अनुसंधान की, तो वो कहाँ पर है? करनाल में। इतना क्वेश्चन याद रख लेना। ठीक है जी, दूध का सबसे बड़ा जो उत्पादक देश है वो भारत है, सबसे बड़ा उत्पादक। ठीक है, यहाँ के मुख्यमंत्री जो हैं वो सुखविंदर सिंह हैं, यानी कि अगर सीएम की बात करें तो कौन है? सुखविंदर सिंह, सुखविंदर सिंह यहाँ के जो हैं क्या है? सीएम। अगर हम यहाँ राज्यपाल की बात करें तो शिव प्रताप शर्मा, यहाँ पर राज्यपाल की हम बात करें तो कौन है? राज्यपाल शिव प्रताप शर्मा। ठीक है भाई, शिव प्रताप शुक्ल, सॉरी शुक्ल है, शर्मा नहीं है, शुक्ल है। ठीक है, क्या है? शुक्ल। अगर यहाँ बात करते हैं राजधानी की, तो दो राजधानी है यहाँ पर, एक तो ग्रीष्म राजधानी है, तो ग्रीष्म राजधानी जो है शिमला, शिमला जो है वो कैसी राजधानी है? ग्रीष्म। ठीक है, ग्रीष्म। और शीत राजधानी जो है वो क्या है आपकी? धर्मशाला। धर्मशाला क्रिकेट स्टेडियम भी है धर्मशाला में। ठीक है भाई, तो धर्मशाला हो गई आपकी, शिमला हो गई, शिमला हो गई ग्रीष्म और धर्मशाला हो गई शीत। ठीक है, इतनी बात आपको याद रखनी है। देवदार जो है यहाँ का, देवदार जो है वो यहाँ का क्या है? आधिकारिक वृक्ष है। क्या है भाई? आधिकारिक वृक्ष। आधिकारिक वृक्ष जो है वो क्या है? देवदार। देवदार जो है आधिकारिक वृक्ष है। इतनी बात आप यहाँ से बना के रखिए क्लियर तरीके से। ठीक है, हो गया इतना, बहुत बढ़िया भाई। चलिए नोट कर लिया अच्छे तरीके से। अब आगे बढ़ते हैं, क्या है नेक्स्ट है आपका बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रक्षा वित्त और अर्थशास्त्र पर, यानी क्या है? रक्षा वित्त पर और अर्थशास्त्र पर, यानी कि और अर्थशास्त्र पर, अर्थशास्त्र पर एक सम्मेलन किया है। क्या करा है? अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन, अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन, अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन किया गया है किसके द्वारा? रक्षा मंत्रालय के द्वारा। किसके द्वारा किया गया है भाई? रक्षा मंत्रालय के द्वारा किया गया। ये किसके द्वारा किया गया? रक्षा मंत्रालय के। और रक्षा मंत्री कौन है यहाँ पर? रक्षा मंत्री कौन है? आप ये बात रखिए, रक्षा मंत्री कौन है? राजनाथ सिंह। राजनाथ सिंह जो है क्या है? रक्षा मंत्री। इन्होंने इसका उद्घाटन किया है। ठीक है, और ये कब किया गया है ये भी डेट याद रखनी है आपको, बारह अप्रैल को किया गया, बारह अप्रैल को ये किया गया है। ठीक है, कब किया गया है? बारह अप्रैल को। और क्यों किया गया है कि वित्त यानी कि रक्षा और वित्त और अर्थशास्त्र को तीनों को एक गुटबंदी में करने के लिए, एक गुटबंद करने के लिए यहाँ पर ये शुरू किया गया है। ठीक है भाई, चलो एक छोटा क्वेश्चन और लिख लेंगे यहाँ पर, एक छोटा सा क्वेश्चन और लिख लेंगे, वो क्या है? भारत की पहली, यानी यहाँ पे लिख लेंगे एक छोटा सा क्वेश्चन, छोटा सा क्वेश्चन है एक, भारत की पहली, भारत की पहली semi high speed semi high speed high speed, ठीक है, क्षेत्रीय रेल सेवा, क्षेत्रीय रेल सेवा, ठीक है। बहुत छोटा क्वेश्चन है, इसको थोड़ा सा दिमाग में रखना। क्षेत्रीय सेवा जो है, जो है क्या उसका नाम क्या रखा गया है? क्षेत्रीय रेल सेवा का नाम, का नाम भाई इतना से याद रखना है। नाम रखा गया है रैपिड एक्स, रैपिड एक्स क्या है? रैपिड एक्स, क्या नाम पड़ा रखा है? रैपिड एक्स। तो इतना थोड़ा सा याद रखना है ये क्वेश्चन, ठीक है भाई। क्या नाम है रेल सेवा, क्या नाम रखा गया है? भारत की पहली सेमी हाई स्पीड क्षेत्रीय रेल सेवा का नाम रखा गया है रैपिड एक्स, ठीक है। तो आज के करंट अफेयर में केवल इतना, क्योंकि हमने ज़्यादा स्टैटिक पर थोड़ा फोकस कम किया है और क्योंकि क्लास ज़्यादा लंबी हो रही थी, बच्चों को थोड़ा बोरियत हो जाती थी, ठीक है, तो इसलिए हमने सोचा क्यों ना क्यों करंट अफेयर फोकस किया जाए। और हाँ, Playlist बना दी गई आधुनिक इतिहास की, ठीक है। सुबह को साढ़े छः बजे जो आपको मिल जाता है करंट अफेयर मिल जाता है। रात को आठ बजे जो है संविधान बिल्कुल शुरू से किया गया है, यानी कि हम वहाँ पर आधुनिक इतिहास कराते थे, आधुनिक इतिहास पूरा हो चुका है। तो रात को आठ बजे जो है आपको जो मिलेगा वो मिलेगा अब पॉलिटी एक क्लास हो चुकी है, उसकी Playlist बना दी जाएगी, ठीक है। डेली रात को आठ बजे जो है आपको संविधान मिल जाएगा और संविधान ऐसा पढ़ोगे कि आज तक तुमने ऐसा संविधान पढ़ा भी नहीं होगा कभी, जैसा कि आपने आधुनिक इतिहास को देखा है। फिर अगर हम बात करते हैं तो रात में आप नौ साढ़े नौ बजे, मतलब नौ बजकर तीस मिनट पर आप जब वहाँ देखोगे तो मैथ की क्लास देखोगे, ठीक है भाई। और छः बजे जो है हम एकदम प्रीलियम फैक्ट लेकर आते हैं आपके साथ, प्रीलियम फैक्ट कि जैसे कि अभी हमने आम आदमी पार्टी के ऊपर क्लास ली है, Static GK पे क्लास ली है, ठीक है, टू द पॉइंट प्रोग्राम लिया है, टी एस पी हमारा एक कार्यक्रम होता है टी एस पी, जिसके लिए हम ये शॉर्ट वीडियो क्लिप बनाते हैं पाँच पाँच दस दस मिनट की। यानी क्या होता है टी एस पी, इसका मतलब होता है top selection process, top selection process. हम इस पर काम कर रहे हैं क्योंकि हम चाहते हैं टॉप सिलेक्शन होने चाहिए आपके, और वो प्रोसेस हम शुरू कर रहे हैं, ठीक है जी। तो मिलते हैं कल नए सेशन के साथ। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।